पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। आजकल देश को आगे बढ़ाने की बात होती है, विश्वगुरु बनाने की बात होती है और विकास करने की बात होती है, आर्थिक मुद्दे पर भारत को आत्मनिर्भर बनाने की बात होती है और इन सभी चर्चाओं के बीच बात होती है धार्मिक मुद्दों की। पर हम अब इस समय देख रहे हैं कि इस समय देश में केवल और केवल धार्मिक मुद्दे ही जोरों पर हैं, उन्हीं की चर्चा गर्म है और उन्हीं की चर्चा चरम पर है और लगातार इन मुद्दों के माध्यम से आम जनता को एक अलग ही ज्ञान दिया जा रहा है और इस ज्ञान के बीच जनता भी लुत्फ उठा रही है। कहते हैं ना कि जब कोई चीज़ की पुनरावृत्ति होती है, किसी चीज़ की वो लगातार होती है, तो जनता भी अभ्यस्त हो जाती है और मजबूरी में उस चीज़ का लुत्फ लेना शुरू कर देती है। और अब जनता का ही मजबूरी है भाई, लगातार जब वही चीज़ें चलेंगी तो उसका भी लुत्फ लेना पड़ेगा, उसमें भी अपनी दिलचस्पी बढ़ानी पड़ेगी। तो यहाँ पर जनता के मुद्दे तो पीछे रह गए हैं। जनता के मुद्दे क्या? जनता के मुद्दे सड़क के, जनता के मुद्दे बेरोजगारी के, जनता के मुद्दे गरीबी के, जनता के मुद्दे महंगाई के, जनता के मुद्दे आत्मनिर्भरता के, जनता के मुद्दे विकास के, जनता के मुद्दे पानी के, जनता के मुद्दे बिजली के और जनता के मुद्दे आवास के। ये बहुत पुरानी कहावत है, रोटी कपड़ा और मकान। तो फिलहाल तो ना रोटी की चर्चा है, ना कपड़े की चर्चा है और ना मकान की चर्चा है। और यहाँ चर्चा गर्म है केवल एक बात की, वो है धार्मिक इमारतों और धर्म की राजनीति। धर्म की राजनीति इसलिए कहूंगा क्योंकि आजकल राजनीति में धर्म बड़ा हावी है। क्योंकि पहले एक दौर रहा राम मंदिर का। अगर राम मंदिर के दौर की बात करें तो ये जो राम मंदिर वाला मुद्दा है ये लगभग लगभग चार सौ बानवे साल पुराना मुद्दा है और ये मुद्दा नया मुद्दा नहीं है। इस मुद्दे को खत्म करने में चार सौ बानवे साल लग गए। और इस मुद्दे की शुरुआत कहां से हुई भी हम जानते हैं कि 1528 में जो मुगल सम्राट थे बाबर, बाबर ने अयोध्या में अपने सिपह सालार का नाम था मीर बाकी, और मीर बाकी से मस्जिद गिरवाई, उस मंदिर यानी जो मंदिर का निर्माण था वो गिराया और मस्जिद का निर्माण हुआ। और तब से चार सौ बानवे साल से लगातार ये मुद्दा चला आ रहा था। अंत कब हुआ? जब 5 अगस्त 2020 को देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या के में राम मंदिर का पूजा की, पूजन अर्चन किया और शिलान्यास किया कि अब राम मंदिर का निर्माण शुरू हो गया। और इस सालों, दशकों सालों, सदियों साल पुराने मामले का फैसला जो आया वो आया 9 नवंबर 2019 को, जब मुख्य न्यायाधीश सुप्रीम कोर्ट के जो आपकी सेवानिवृत्त है रंजन गोगोई, उनकी अध्यक्षता में 5 सदस्यीय कमेटी बनी थी। उसने बड़ा फैसला दिया था और चार सौ बानवे साल पुराने मामले को खत्म करते हुए जमीन दो दशमलव सत्तर एकड़ जमीन रामलला को दे दी और साथ ही साथ ये फैसला भी सुनाया कि इसके अलग 5 एकड़ जमीन भी मुस्लिम पक्ष को दी जाए मस्जिद और अन्य चीज़ों के निर्माण के लिए। तो ऐतिहासिक फैसला था और चार सौ बानवे साल पुराने जो मामला था उसको ख़त्म किया गया। और ये मामला मैंने आपको बताया पंद्रह सौ अट्ठाईस से शुरू हुआ और पंद्रह सौ अट्ठाईस के बाद इस मामले में लगातार संघर्ष हुआ, चाहे अठारह सौ तिरपन की बात करें, चाहे उन्नीस सौ उनचास की बात करें और चाहे राम मंदिर आंदोलन उन्नीस सौ बानवे की बात करें, जब बीएचपी और शिवसेना समेत तमाम बड़े हिंदूवादी संगठनों के माध्यम से लाखों कार्यकर्ताओं ने बाबरी की जो ढांचा था वो गिरा दिया था, जिसमें बड़ी संख्या में लगभग लगभग दो हज़ार से ज़्यादा लोग मारे भी गए। बड़ा मामला हुआ, बड़ी सरगर्मी हुई और तब से मामला लगातार चला आ रहा था और समझौते का प्रयास भी किया गया, कमेटियां भी बनी, पर हमेशा मामला जस का तस रहा। और जब कोई मामला नहीं बना तो आखिरी में दोनों पक्षों ने यह स्वीकार किया कि ये मामला कोर्ट में जाएगा, कोर्ट जो फैसला सुनाएगा वो दोनों पक्षों को मजबूर होगा, मंजूर होगा और इसको मजबूरी में नहीं, पूरी खुशी के साथ हम दोनों पक्ष स्वीकार करेंगे, चाहे वो फैसला मुस्लिम पक्ष के हिस्से में आए और चाहे हिंदू पक्ष के हिस्से में आए। उसके बाद 9 नवंबर 2019 को फैसला हुआ और ये फैसला रामलला के पक्ष में आया। और इस फैसले के बाद मुस्लिम पक्ष ने भी तमाम बातें कही, कई लोगों ने बयान भी दिए, पर अधिकांश मुस्लिम भाइयों ने इस पक्ष को स्वीकार किया, इस फैसले को स्वीकार किया और राम मंदिर निर्माण के लिए खुले दिल से इजाजत दी। ये फैसला सुप्रीम कोर्ट का था, उन्होंने कहा था कि हम फैसले को मानेंगे। उसके बाद सदियों पुराने इस फैसले जो मामला था ये खत्म हुआ और उसके बाद 5 अगस्त 2020 को, यानी फैसले के लगभग लगभग छः महीने बाद, सात महीने बाद ये फैसला दिया गया। उस फैसले के सात महीने बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 5 अगस्त 2020 को राम मंदिर का शिलान्यास कार्यक्रम किया, पूजन किया। उसके बाद रामलला के मंदिर का निर्माण शुरू हुआ। तो ये तो बात रही राम मंदिर की।
सदियों पुराना जो मामला था वो पटाक्षेप हो गया। पर इस समय जो अलग चर्चा का विषय है वो धर्म और राजनीति। मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि अलग एक माहौल चल रहा है, वो माहौल चल रहा है हनुमान चालीसा का, वो माहौल चल रहा है अजान का, वो माहौल अब चल रहा है ज्ञानवापी मस्जिद और श्रृंगार गौरी मंदिर का, वो मामला चल रहा है श्री कृष्ण जन्मभूमि और ईदगाह का, और अब वो मामला भी चलने लगा है कुतुब मीनार या विष्णु स्तंभ, क्या कहा जाए। वो कुतुब मीनार जिसको कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था कहा जाता है, इतिहासकार तो यही कहते हैं, और मीनार भी उनके नाम पर है। और जो नया मामला है अभी हाल में ही आज जिसकी याचिका खारिज हुई है, मैं आपको बता दूं, आज बड़ा फैसला आया कि ताजमहल को तेजो महालय है से मंदिर है और वहां पर बंद 22 कमरों की जांच होनी चाहिए। ये एक याचिका दाखिल की गई थी रजनीश सिंह की तरफ से, और रजनीश सिंह की आज याचिका को जस्टिस डी के उपाध्याय ने खारिज कर दिया। उनका कहना था पहले शोध करिए, पढ़ के आइए और फिर इस मुद्दे पर चर्चा करिए, शोध करिए, और ये खारिज कर दिया गया। और साथ ही साथ जो अभी बड़ा मुद्दा जिसमें एक और फैसला आज, आज ऐतिहासिक दिन रहा, ये फैसला इसलिए बोले हैं क्योंकि कई बड़े मुद्दों पर फैसला रहा। श्री कृष्ण जन्मभूमि उस पर विवाद पर भी, ईदगाह वाले विवाद पर भी फैसला रहा, उसमें तारीख बढ़ा दी गई है। ताज, ताजमहल तेजो महालय 22 कमरे की निरीक्षण उस पर खारिज कर दिया गया। तो वही ज्ञानवापी मस्जिद और श्रृंगार गौरी मंदिर जो ये मामला है, ये भी मामला बहुत नया नहीं है। अगर इस मामले की बात करें तो ये मामला पुराना है। ज्ञानवापी मस्जिद काशी का मामला पुराना है और इस मामले की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी। हालांकि इस मामले पर उन्नीस सौ तिरानवे में स्टे भी है, तब से मामला चला आ रहा। पर एक मामला जो अलग अभी 2021 में ही हुआ था, वो मामला था कि पांच महिलाओं ने एक अर्जी दाखिल की, जिन्होंने कहा था कि श्रृंगार गौरी मंदिर है, ये ज्ञानवापी मस्जिद जुड़ा हुआ है और वहाँ पर श्रृंगार गौरी मंदिर में पूजा करने की अनुमति केवल साल में एक बार थी। उन महिलाओं का मानना है कि भगवान की पूजा, भगवान का श्रृंगार प्रतिदिन होना चाहिए और कोर्ट हमको वहाँ पर प्रतिदिन पूजन की और श्रृंगार की अनुमति दे, जिसको लेकर पांच महिलाओं ने एक अर्जी दाखिल की। और साथ ही साथ इस अर्जी के माध्यम से यह भी कहा गया कि इस ज्ञानवापी मस्जिद में आप सर्वे हो, वीडियोग्राफी हो और पता लगाया जाए कि सत्यता क्या है। और उसके बाद कोर्ट ने इस पर फैसला सुनाया और कहा कि कोर्ट कमिश्नर अजय कुमार मिश्रा की अगुवाई में छत्तीस सदस्यीय कमेटी बनी और कमेटी को कहा गया कि आप 6 तारीख से लेके और 10 तारीख तक आप सर्वे करें और सर्वे के बाद 10 मई को अपनी रिपोर्ट सौंपें कि सत्यता क्या है, क्या है। वहाँ पर वीडियोग्राफी करें, सर्वे करें और ये videography survey court commissioner Ajay Kumar Mishra की अगुवाई में होगी और साथ ही साथ जो 36 सदस्यीय कमेटी है वो भी इस दौरान मौजूद रहेंगे। 36 सदस्यीय कमेटी जिसमें हिंदू और मुस्लिम पक्ष दोनों के लोग रहेंगे।
दोनों के बड़े जो अनुयायी हैं, बड़े नेता हैं, नेता भी हैं, जो पदाधिकारी हैं, वो भी रह सकते हैं। इसके अलावा तमाम जो बड़े नाम हैं उनको भी कहा था कि आप भी सर्वे में मौजूद रहें। तो ये व्यवस्था बनाई गई थी। उसके बाद जब सात तारीख को सर्वे शुरू हुआ तो वहाँ भी उठापटक का दौर शुरू हो गया। उठापटक के दौर के बीच नारे भी लगे, विरोध भी हुआ। वो ज्ञानवापी मस्जिद जहाँ पर जुमे के दिन केवल चालीस से पचास लोग ही नमाज पढ़ने जाते थे, वहां पर उस दिन ढाई हजार लोग पहुंच गए और मामला गरमाया। हालांकि सर्वे हुआ, उसके सर्वे के बाद फिर याचिका दाखिल की गई और कहा गया कि अजय कुमार मिश्रा को हटाया जाए और इस पर फैसला लिया जाए। और उस पर कोर्ट ने आज फैसला दिया है कि कोर्ट कमिश्नर अजय कुमार मिश्रा नहीं हटाए जाएंगे और वीडियोग्राफी सर्वे का काम कराया जाएगा और सत्रह मई तक आपको रिपोर्ट सौंपनी है कोर्ट कमिश्नर अजय कुमार मिश्रा को कोर्ट में कि ज्ञानवापी मस्जिद का सच क्या है। अगर अंदर अंदर जाएंगे, वीडियोग्राफी होगी, सर्वे होगी, तो जो भी चीज निकल कर आएंगे उनका खुलासा किया जाएगा। इसके साथ ही साथ जो श्री कृष्ण जन्मभूमि और ईदगाह का विवाद चल रहा है, याचिकाकर्ता का कहना है कि जो ईदगाह है वो कंस का कारागार था, उस पर बनी है, और जो ट्रस्ट है उसने कभी जमीन ईदगाह के लिए दी नहीं, कोई संगठन था उसने जमीन दे दी, वो हम इसको नहीं मानते हैं और इसके खिलाफ याचिका दाखिल है। और अब ये भी एक विवाद का प्रश्न बन चुका है। यानी राम मंदिर विवाद जो बहुत सदियों पुराना विवाद था, वो जब उसका मामले का पटाक्षेप हुआ, उस विवाद का पटाक्षेप हुआ और नौ नवंबर दो हज़ार उन्नीस को फैसला आया और पाँच अगस्त दो हज़ार बीस को राम मंदिर निर्माण की प्रक्रिया शुरू हुई। बनता चला जा रहा है, बड़ी संख्या में लोगों को चंदा भी मिला और बड़े भव्य रूप से बनाया जा रहा है। तो वहीं उसके बाद लगातार हम देख रहे हैं कि ज्ञानवापी मस्जिद मामला, श्री कृष्ण जन्मभूमि ईदगाह मामला, और अब जो मामला एक और आया था ताजमहल और तेजो महल है, जिस पर हालांकि याचिका खारिज कर दी गई है, पर यह मामला नया नहीं है। अगर हम ताजमहल या तेजो महल है क्या है, शिव मंदिर है क्या है, इसकी हम बात करें तो इसकी शुरुआत भी बहुत पहले हो गई थी, जब उन्नीस सौ साठ की सत्तर के दशक में एक बहुत बड़े इतिहासकार थे पुरुषोत्तम नागेश ओक, उन्होंने अपने माध्यम से उन्होंने कहा था, अपनी किताब लिखी थी ताजमहल द ट्रू स्टोरी, उन्होंने कहा था कि ताजमहल एक शिव मंदिर है जिसको शाहजहां द्वारा हथियाया गया था और हथियाने के बाद जबरन कब्जा करके उसमें अपनी तीसरी बेगम यानी जो मुमताज बेगम थी वो शाहजहां की तीसरी बेगम थी, और शाहजहां जो कि मुगल सल्तनत का पांचवां सम्राट था, अकबर के पुत्र थे, और उन्होंने कहा कि उन्होंने कब्जा कर कर अपनी बीबी, तीसरी बेगम यानी मुमताज बेगम की याद में यह बनवाया। और उनके अनुसार जो इतिहासकार थे पुरुषोत्तम नागेश ओक, उनके अनुसार जो मुमताज बेगम थी उनकी मृत्यु बुरहानपुर में हुई थी। उसके बाद उनको सबको लाया गया, शरीर को लाया गया, मैं शरीर को, और यहाँ पर अलग से व्यवस्थित करते हुए, अब क्या व्यवस्था रही मुझे तो जानकारी नहीं है, वो तो इतिहासकार ही बेहतर बता सकते हैं। और यहाँ पर मकबरा का निर्माण कराया गया। उसके बाद ये जो बात कही जा रही है कि ताजमहल या तेजो महल है, इसका मामला उपस्थित चला गया। और ये तो फिर 2060 और 70 की दशक की बात है, उस समय उन्होंने अपनी किताब लिखी थी। और उसके बाद 2015 में इस मामले पर याचिका दाखिल हुई आगरा के सिविल कोर्ट में। उसके बाद 2017 में भाजपा के फायरब्रांड नेता हैं विनय कटियार, उन्होंने योगी आदित्यनाथ से अपील की कि ताजमहल को तेजो महालय घोषित किया जाए, उन्होंने मांग की। उसके बाद से लगातार ये मामला चर्चा में रहा और चर्चा में फिर दोबारा आ गया जब रजनीश सिंह नामक युवक द्वारा, व्यक्ति द्वारा ताजमहल के 22 कमरों को खोलने की मांग की गई। कहा गया कि इन 22 कमरों को खोला जाए, इनका सच जाना जाए। खैर ये तो मामले ज्ञानवापी मस्जिद कहें, चाहे कुतुब मीनार के या विष्णु स्तंभ कहें या ताजमहल या तेजो महालय कहें, ये तो खैर चर्चा का विषय नहीं है। यहाँ पर तो जो आगे जांच होगी, क्या होगा, आगे याचिका आती है, उन पर कोर्ट क्या फैसला करता है, वो भविष्य बताएगा। क्योंकि हम लगातार देख रहे हैं जितने भी मामले रहे हैं, बड़े से बड़े मामले इतिहास के भी, उन पर हमेशा कोर्ट का ही फैसला होता है। कोर्ट के फैसले को ही आम जनता मानती है, चाहे वो किसी भी समुदाय से हो। पर यहाँ पर हम लगातार देखते आ रहे हैं कि इस धार्मिक राजनीति के बीच, मैं धार्मिक राजनीति ही बोलूंगा क्योंकि इस राजनीति के माध्यम से अपनी अपनी राजनीतिक रोटियां सेकी जा रही हैं। क्योंकि दशकों इन मुद्दों पर राजनीति हुई और राजनीति हम इसलिए कहेंगे क्योंकि बाकायदा इन मुद्दों को पार्टियों ने अपने एजेंडे में शामिल किया, पूरा किया और उस पूरा करने को लेके अपनी बात की। पर यहां पर मेरा मानना यह है कि धर्म अलग है, राजनीति अलग है। हाँ, राजनीतिक इमारतें हैं या जो धार्मिक इमारतें हैं उनका अपना प्रश्न है। और साथ ही साथ मेरा अपना मानना यह भी है कि अगर कोई विवाद की स्थिति उठ भी रही है तो दोनों समुदाय के लोग, दोनों धर्मों के लोग बैठे चर्चा करें और कोर्ट जाने से पहले भी आपस में चर्चा कर कर सदस्य कमेटी बनाकर भी वहां का निरीक्षण कर सकते हैं। और अगर कोर्ट भी आदेश देता, अगर ये मामला न्यायालय में भी जाता है तो न्यायालय भी का मामले का अगर संज्ञान लेता है और आदेश देता है तो दोनों धर्मों के लोगों को समझना चाहिए और सक्रिय रूप से इसमें जो सर्वे हो रहा है, वीडियोग्राफी हो रही है, अपनी महत्ता निभाएं, भूमिका करें।
और देखें कि वास्तव में सच्चाई क्या। अगर सच्चाई मुस्लिम धर्म के पक्ष में आती है तो वो जगह मुस्लिम धर्म के लिए बिल्कुल निरूप से दिया जाए, उस पर कोई चर्चा का बने, ये मामला पटाक्षेप हो जाए। और अगर हिंदू धर्म की है और अगर यहाँ पर टूटी पूर्ण हुई, टूटी हुई है तो ये हिंदू धर्म को दे दी जाए, जिससे आपसी सौहार्द बना रहे। तो यहाँ पर पहल सकारात्मक होनी चाहिए, नकारात्मक नहीं होनी चाहिए। चाहे हम ताजमहल की बात करें और चाहे ज्ञानवापी मस्जिद की बात करें, सिंगार गौरी मंदिर की बात करें और चाहे श्री कृष्ण जन्मभूमि और ईदगाह की बात करें, तो यहाँ पर मेरा मानना यह है कि आपको सकारात्मक पहल करनी चाहिए, नकारात्मक पहल नहीं करनी चाहिए। अगर कोई मामला न्यायालय में जा रहा है तो न्यायालय के आदेश का सम्मान करते हुए जो भी मामला हो रहा है, वीडियोग्राफी हो रही, सर्वे हो रही, दोनों पक्ष के लोग जाएं और दोनों पक्षों की अनुमति से दोनों पक्षों के सामने इस तरह के काम हो, निरीक्षण हो और जो भी सच हो वो सार्वजनिक हो, जिससे कि आपसी सौहार्द कभी खत्म ना हो। जिससे कि धार्मिक मुद्दे अगर बन रहे हैं, राजनीति हो रही है तो जल्दी इनका पटाक्षेप हो जाए, क्योंकि अगर राजनीति में धार्मिक मुद्दे ही हावी रहेंगे तो फिर आप जनता के मुद्दे गायब हो जाएंगे। और ऐसा है भी। आज हम ना चर्चा करते हैं बेरोजगारी पे, ना हम चर्चा करते हैं गरीबी पे, ना हम चर्चा, चर्चा करते हैं महंगाई पे, ना हम चर्चा करते हैं आवास पे, ना हम चर्चा करते हैं पानी पे, ना हम चर्चा करते हैं बिजली पे, ना हम चर्चा करते हैं प्रदूषण पे, ना हम चर्चा करते हैं आप स्वावलंबन पर। हम चर्चा ही नहीं करते हैं, क्योंकि अभी जो मामले चल रहे हैं चर्चा उन्हीं पे होती है और ये चर्चा बड़े-बड़े न्यूज चैनल में, बड़े-बड़े अखबारों में छाई हुई है। अपने कार्यक्रम के माध्यम से हमेशा मेरा एक निवेदन रहता है, इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं हमेशा प्रयास करता हूं कि जो भी बात है वो स्पष्ट रूप से सामने आए और हमेशा जनता को भी समझना पड़ेगा, जब तक आप ऐसे मुद्दों में रुचि और दिलचस्पी दिखाते रहेंगे तब तक आपके जो मुद्दे हैं वो मुद्दे जिनसे आपका सीधा सरोकार है, वो मुद्दे जिनसे आपका सीधा जुड़ाव है और वो मुद्दे जिनसे आप दिक्कत में आते हैं और आप तकलीफ में जा रहे हैं, तो ये जनता की जिम्मेदारी है कि उनको भी अब इन मामलों का सच समझना होगा। अगर आप इन मामलों का सच नहीं समझेंगे तो ऐसी धार्मिक मुद्दों पर राजनीति होनी रहेगी। खैर, पर अगर हम इन बातों की बात करें तो हिंदुस्तान में तमाम ऐसी इमारतें हैं जिनके पीछे कोई ना कोई वजह रही है और कोई ना कोई ऐसा आरोप प्रत्यारोप का एक बात भी रही है। इतिहासकारों ने क्या बताया, हमने क्या सुना, हमने क्या देखा, ये बात किसी को नहीं पता। और अगर कोई मामला उपजता भी है तो इसको राजनीतिक प्रश्न ना बनाते हुए जल्द से जल्द दोनों पक्ष, दोनों धर्म के लोग या दो जो भी जिस भी समुदाय का वहाँ पर विवाद हो, दोनों पक्षों लोग बैठकर कोर्ट के माध्यम से वहाँ पर अनुमति कराएं, सर्वे कराएं, निरीक्षण कराएं, वीडियोग्राफी कराएं और जो भी सत्य निकल कर आए दोनों लोग स्वीकारें, जिससे कि आने वाले समय में इस तरह की राजनीति ना हो पाए। हम चर्चा करते हैं विकास की, हम चर्चा करते हैं आर्थिक स्वावलंबन की, हम चर्चा करते हैं आत्मनिर्भरता की, हम चर्चा करते हैं विश्वगुरु बनने की। पर अगर हमको विश्वगुरु बनना है तो हमको ऐसे मुद्दों का शीघ्र पटाक्षेप करना होगा।
ऐसे मुद्दे उपजे हैं, आगे भी उपजेंगे, पर हमारा एक आपसी सौहार्द को बनाए रखते हुए हमको उन, उन सभी मुद्दों को सीख सीख चर्चा के माध्यम से, निरीक्षण के माध्यम से खत्म करना है, जिससे कि अगर मुद्दा उपजता है तो उसका एक सकारात्मक पहल हो और सकारात्मक परिणाम सामने आए, चाहे वो हिंदू धर्म के पक्ष में हो चाहे मुस्लिम धर्म के पक्ष में हो। पर साथ ही साथ जल्दी पटाक्षेप होने के बाद जनता के मुद्दे भी सामने आ पाए, उन पर भी काम हो पाए, क्योंकि अगर जनता के मुद्दों का भी निदान नहीं होगा तो हमेशा संघर्ष होता रहेगा, तकलीफें आती रहेंगी, आत्मनिर्भरता जिसकी हम बात करते हैं हमेशा पीछे रहेगी। और जो बड़ा सपना हम विश्व गुरु बनने का सोच रहे हैं, देख रहे हैं, जिसको लेकर हमारे बड़े बड़े राजनेता बड़े बड़े बयान भी देते हैं और कहते हैं कि हमारी विदेश नीति सबसे बेहतर है, तो आप विदेश नीति सबसे बेहतर है, बेहतर काम करते नजर आ रहे हैं, तो हमको अब जनता के मुद्दों को भी आगे बढ़ाना होगा, जिससे कि हमारी विदेश नीति में और चार चांद लगे। अगर हम बेहतर काम कर रहे हैं तो उस बेहतर काम में हमको आम जनता के मुद्दों को भी जोड़ना होगा और इन मुद्दों पर लगातार सतत काम करना जरूरी है। जब तक हम इस पर लगातार काम नहीं करेंगे तब तक इन मुद्दों का निदान नहीं हो पाएगा, क्योंकि कई मुद्दे ऐसे हैं जो अब तक अपने आप को अमृत प्राप्त कर चुके, माने हो चुके हैं, चाहे बेरोजगारी की बात हो, चाहे महंगाई की बात हो, चाहे प्रदूषण की बात हो और चाहे गरीबी की बात हो। हमारे देश की बड़ी आबादी है, बड़ा लक्ष्य है, बड़ी मेहनत है और बड़े विकास की उम्मीद है। तो अगर हम इस विकास को, उम्मीद को पूरा करना है, विश्वगुरु बनने का सपना देखना है, तो हमको ऐसे धार्मिक मुद्दों से अलग जनता के मुद्दों पर ध्यान देना होगा। और मेरा अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से सभी राजनीतिक लोगों से, नेताओं से, पार्टियों से यह अनुरोध है कि आप कोई भी धार्मिक मुद्दा हो, उस मुद्दे का हल भी हो, बेहतर हो, एक सकारात्मक रूप से हल हो, नकारात्मक हल नहीं चाहिए। आपसी सौहार्द बना रहे। अगर किसी चीज़ का कोई फैसला आता है तो ठीक है, दस को पुराना मामला अगर ख़त्म होता है ठीक है, पर साथ ही साथ हमको जनता के मुद्दों का भी ध्यान देना होगा, जिससे हमारी जनता भी खुश रह सके कि जनता आपकी ही है, मुद्दे भी आपके हैं, राजनीति भी आपकी है और कुर्सी भी आपकी है। तो जब तक जनता के मुद्दों का निदान नहीं होगा तब तक हम विश्वगुरु बनने का सपना नहीं दे सकते हैं। अगर भारत को विश्वगुरु बनना है, सबसे ऊंचाई पहुंचना है, देश को आगे बढ़ कर लेके जाना है, तो जनता को समझना होगा सच और नेताओं को देखना होगा कि कैसे हम जनता के मुद्दों को ख़त्म कर पाते हैं। तो आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।